कर्णोद में समर्दं मुल्य पर हो रही मूंग खरीदी को लेकर मंगलवार को सर्वेर नहीं आने कारण गंगा वेयर हाउस पर मूंग खरीदी रुकी रही जिससे आकरुचित किसारों ने नार लगाते हुए इंदौर बेदुल नेशनल हाइवे पर चक्का जाम कर दिया हम आपको बता दे कि चक्का जाम के समय नेशनल हाइवे पर दोनों तरफ वाहनों की लंबी कैतारे लग गई थी करीबादा घंटा चक्का जाम के बाद नायत्विसलदार रविनास सुनानिया ने मोके पर पहुचकर चक्का जाम खुलवाया और संबंदे दिभाग के अधिका कानियों को मौके पर भेज़ कर दूसरे सर्वेयव को बुला कर खर और सुरू कर रवादी कंब्ल गर्ग कर्या है कि कि रिपोर्ट हम अपना थिकार मांगते लिए कि जना पीन कि तना कि ने दिन मत नमर देते हैं तो पहल दो नियन आरहे हैं पोड़ीं किस बात कुले के चक्का जाम कि आज आज आट रोस से रुके हुए है हम लोग और सर्वर नहीं आ रहा है जो विस्तारी की टोकन बटी हुई है कौन सा वेराहूस है यह यहां पर मुंग खरीदी हो रही है और अभी तक किसानों को कोई सुचित नहीं किया जा रहा है कि सर्वर किसान क्या करेंगे बता है और पानी गिरने के कारण बारिस से अभी तो कोई अधिकारी नहीं आए अधिकारी सो रहा है भी इसके पहले आपने आधिकारी को अवबत कराया था कि समस्य को फोन लगा लिए यहां से देवास जो मुंग खरीदी केंडर पर इसान खड़ें हु होपी पर जार करके सुझा लिया गया है और सर्वेयर जो नहीं आए था उसकी स्थान पर हमने दूसरा सर्वेयर हुई दिया है काम सुझार रूप से भी चालू हो लिए है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले